अद्वितीय पूर्वोत्तर भारत का हम अगला भाग लेकर उपस्थित हुए हैं, जिसे हम चौथा भाग भी कह सकते हैं, और ये आखिरी भाग है। आइए इस श्रृंखला में हम आगे बढ़ते हुए अरुणाचल प्रदेश की ओर बढ़ते हैं। अरुणाचल का अर्थ है उगते सूर्य का पर्वत, यानी वह स्थान जहां सूर्य सबसे पहले दस्तक देता है। अकेले अरुणाचल प्रदेश में ही भाषा, संस्कृति एवं नस्लों की जितनी विविधता है उतनी पूरे एशिया में अन्यत्र कहीं नहीं है। यहाँ के अधिकांश निवासी तिब्बत, बर्मी मूल के हैं और उनकी मुख्य भाषा भी उसी मूल की है। यहाँ की सारी भाषाओं की गणना व पहचान का काम भी बहुत कठिन है। प्राय हर जनजाति की अपनी अलग भाषा है। अरुणाचल प्रदेश में साक्षरता का स्तर करीब छियासठ दशमलव दो पाँच प्रतिशत है। राज्य की मुख्य भाषा हिंदी और असमी है, लेकिन अंग्रेजी भाषा भी खूब प्रचलन में है। अरुणाचल के लोग बुनाई कला में माहिर हैं और हर जनजाति की बुनाई की अपनी विशिष्ट शैली है। हमने पूर्वोत्तर भारत के विभिन्न राज्यों को पढ़ा, उनके बारे में जाना, समझा। पूर्वोत्तर भारत प्राकृतिक संपदा से परिपूर्ण है। हम जितनी प्राकृतिक खजाने को यहाँ देख पाते हैं वो कहीं अन्यत्र भारत में क्या विदेशों में भी देख पाना दुर्लभ है। यदि कोई व्यक्ति अद्वितीय पूर्वोत्तर भारत का ही पूरा अच्छे तरीके से भ्रमण कर ले तो उसे कहीं और कहीं अन्य जगह पर जाने की जरूरत ही महसूस नहीं होगी। इतनी खूबसूरत है हमारे भारत का यह पूर्वोत्तर हिस्सा। हमने इस श्रृंखला में असम को पढ़ा, मेघालय को पढ़ा, नागालैंड को पढ़ा, मिजोरम को पढ़ा, त्रिपुरा को पढ़ा, हमने मणिपुर के बारे में जाना और हम हमने अरुणाचल प्रदेश के बारे में जाना। इसी श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए हम सिक्किम, जो हमारे उत्तर भारत, उत्तर बंगाल से बिल्कुल सटा हुआ राज्य है, इसके बारे में पढ़ेंगे। आप में से बहुत लोग सिक्किम गए भी होंगे। काफी खूबसूरत, आंखों को तसल्ली और सुकून देने वाली जगह है सिक्किम। आइए हम पढ़ते हैं सिक्किम। सेवन सिस्टर कहे जाने वाले राज्यों के अलावा पूर्वोत्तर भारत का एक और प्रमुख राज्य है सिक्किम। यह गोवा के बाद देश का सबसे छोटा राज्य है। पारंपरिक कथाओं के अनुसार गुरु गुरु रिम्पोछे नाम के एक बौद्ध संत ईसा की आठवीं शताब्दी में इस क्षेत्र में आए थे। उस समय वहां कोई राजा नहीं था। उन्होंने इस क्षेत्र में रहने वालों को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी। उत्तर पूर्व का यह अकेला नेपाली बहुल राज्य है। यह ग्यारह सरकारी भाषाएं हैं जिसमें नेपाली मुख्य संपर्क भाषा है और इसके अलावा भूटिया, लेप्चा, लिम्बू, नेवारी, राई, गुरुंग, मंगर, शेरपा, तमांग, सुवर, को भी मान्यता प्राप्त है। राजधानी गैंगटॉक एकमात्र शहर है। गैंगटॉक में स्थित नामग्याल इंस्टीट्यूट ऑफ टिबेटोलॉजी धार्मिक व ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। यह तिब्बती साहित्य और शिल्प का अनूठा भंडार है। गैंगटॉक में मेडिसिन्स के लिए भी गैंगटॉक बहुत फेमस है। मेडिसिन्स कंपनियां बहुत सारी हैं वहाँ पर जहाँ मेडिसिन्स बनाए जाते हैं, टैबलेट्स बनाए जाते हैं। समुद्र से पचपन हजार फुट की ऊंचाई पर स्थित इस इंस्टीट्यूट की स्थापना सिक्किम के शासक सर ताशी नामग्याल ने सन उन्नीस सौ अंठावन में की थी। यहाँ तिब्बती विज्ञान, चिकित्सा और ज्योतिष के अलावा लेप्चा और संस्कृत की भी बहुत सी पांडुलिपियां हैं। गैंगटॉक से कुछ दूर स्थित एंचिए बौद्ध मठ की बहुत मान्यता है। एंचिए मठ का अर्थ है एकांत मठ। इसका निर्माण एक सुंदर पहाड़ी पर किया गया है, जहां से दुनिया के तीसरे सबसे ऊंचे पर्वत शिखर कंचनजंगा का शानदार दृश्य दिखाई देता है। पारंपरिक गुम्पा नृत्य सिक्किम का सर्वाधिक प्रसिद्ध नृत्य है। तो एंचे बौद्ध मठ कभी भी आप सिक्किम जाए तो यहाँ जरूर जाए। यहाँ से कंचनजंगा का बेहद खूबसूरत नज़ारा दृश्य देखने को हमें मिलता है। धन्यवाद।